इससे पहले हमने इस सीरीज़ के दो सीरीज़ हम कवर कर चुके हैं। अभी हम नेक्स्ट सीरीज़ स्टार्ट कर रहे हैं RRB Group D के, जो सबसे Most Important Questions है वो हम कवर कर रहे हैं, जिसकी अब थर्ड सीरीज़ है। अगर आपने पहली दो सीरीज़ नहीं देखी है तो उन सीरीज़ को ज़रूर देखें। तो पिछली सीरीज़ का ये क्वेश्चन लास्ट था, सेल्यूकस निकेटर को किस ने पराजित किया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस निकेटर को पराजित किया था। और चंद्रगुप्त मौर्य की मदद किसने की थी? तो ये चाणक्य ने की थी। चाणक्य को का दूसरा नाम क्या है? कौटिल्य। ओके, बाल संग्रहालय कहाँ पर है? तो ये बाल संग्रहालय लखनऊ में है। जायसी स्मारक कहाँ पर बना है? तो अमेठी में जायसी स्मारक बना हुआ बना है। भारत की बुलबुल किसे कहा जाता है? सरोजिनी नायडू को भारत की बुलबुल कहा जाता है। बैक्टीरिया की खोज किसने की थी? ये सब जानते हैं, ल्यूवेन हॉक ने बैक्टीरिया की खोज की थी। जहाँ पे कुश्ती होती है उसे क्या कहते हैं? ये बहुत इजी क्वेश्चन है, इसको उसको अखाड़ा कहा जाता है। वाईफाई की फुल फॉर्म क्या है? तो वायरलेस फिडेलिटी वाईफाई की फुल फॉर्म है। तो लैन की फुल फॉर्म क्या होती है? लोकल एरिया नेटवर्क। इसमें वैन भी होता है जिसको कहते हैं वाइड एरिया नेटवर्क, और एक होता है मैन मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, इसको भी याद रखें। राष्ट्रकूट राजवंश के संस्थापक कौन थे? तो इसके संस्थापक थे दंती दुर्ग। तो अल्टीमीटर क्या काम, अल्टीमीटर का क्या काम है? तो इसका क्या काम होता है? विमान की ऊंचाई मापने का इसका काम होता है। विमान कितनी ऊंचाई पर उड़ रहा है वो पता लगाने का इसका काम होता है। तो गूगल क्या है? गूगल एक सर्च इंजन है, आप सब जानते हैं। कैंची का उपयोग, कैंची का उद्योग कहाँ पर सबसे ज़्यादा होता है? तो कैंची सबसे ज़्यादा कहाँ पर बनती है? मेरठ के अंदर बनती है। ईमेल की खोज किसने की थी? तो वी ए शिवा अयुदरई ने की थी ईमेल की खोज। प्रेम वाटिका की रचना किसने की थी? तो ये रसखान ने की थी प्रेम वाटिका की रचना। कंप्यूटर की स्थायी मेमोरी जिसको कहते हैं परमानेंट मेमोरी, वो होती है रोम। रोम की फुल फॉर्म क्या होती है? Read only memory. Okay, computer की आईसी चिप आमतौर पर किस धातु की बनी होती है? तो कंप्यूटर की आईसी चिप सिलिकॉन की बनी होती है। Most Important Questions है। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल को मनाया जाता है। Most important question. Kolkata में भूमिगत रेल मार्ग दमदम से टॉलीगंज तक की लंबाई कितनी है? तो 16.45 किलोमीटर की दूरी है। देश की सबसे लंबी दूरी के रेल प्लेटफॉर्म की लंबाई कितनी है? 4256 किलोमीटर की दूरी है। भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना कब की गई? तो मार्च 1905 ईस्वी में भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना की गई। भारत की पहली रेल कहाँ चली? तो मुंबई से थाने चली थी भारत की पहली रेल।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम। सोन नदी पर बना देश में सबसे लंबा रेल पुल कौन सा है? तो Nehru Setu. Wheels and axle plant कहाँ पर स्थित है? ये बेंगलुरु में स्थित है। प्रीवियस क्वेश्चन क्या था हमारा? सोन नदी पर बना देश में सबसे लंबा रेल पुल कौन सा है? तो नेहरू सेतु हो गया। ये क्वेश्चन हमने पढ़ लिया है। भारत में प्रथम क्रांति रेल कहाँ पर चली? तो दिल्ली से बेंगलुरु चली। भारत में प्रथम क्रांति रेल। कुल केंद्रीय कर्मचारियों का कितना प्रतिशत भाग railway में कार्यरत है? चालीस प्रतिशत भाग जितने भी सेंट्रल एम्प्लॉयज़ हैं उनका फोर्टी परसेंट कहाँ पर काम करता है? वो railway के अंदर काम करता है। सबसे ज़्यादा रोजगार देती है railway. उत्तर railway में सर्वप्रथम पहली रेल बस किस दिन राजस्थान के मेतड़ा शहर से मेवा मे, मेतड़ा शहर से मेतड़ा रोड के बीच प्रारंभ की गई? तो 12 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे में की गई। कोयले से चलने वाला देश का सबसे पुराना इंजन कौन सा है? तो फेरी क्वीन। भारत एशिया तथा विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा है, जिसकी लंबाई तेरह हजार और सॉरी एक हजार तीन सौ छियासठ पॉइंट थ्री थ्री मीटर है? कौन सा है प्लेटफॉर्म ये? गोरखपुर रेलवे स्टेशन, जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है। विश्व में प्रथम रेल कब चलाई गई? तो 1825 ईस्वी में इंग्लैंड में चलाई गई। क्वेश्चन 113, पुणे स्थित इरिसेन I S O nine double zero one dash two thousand से प्रमाणित भारतीय रेल का प्रथम किस तरह का संस्थान है? ये प्रशिक्षण संस्थान है। भारतीय रेल बजट को सामान्य बजट से कब अलग किया गया? तो 1824 ईस्वी में भारतीय रेल बजट को सामान्य बजट से अलग किया गया। Railway द्वारा रेडियो आधारित सिग्नल डिजाइन परियोजना की शुरुआत किस वर्ष कानपुर से की गई? तो 2015 में की गई कानपुर से। भारत में भूमिगत मेट्रो रेल का शुभारंभ कब से और कहाँ हुआ? तो अठारह सौ चौरासी से अठारह सौ पचासी कोलकाता में हुआ। वर्ष 2015 से रेलवे प्लेटफॉर्म टिकट का की दर क्या है? दस रुपये। जो प्लेटफॉर्म टिकट होता है railway का, तो वो दस रुपये का कर दिया गया। भारत में सबसे लंबी दूरी तय करने वाली रेलगाड़ी कौन सी है?
विवेक एक्सप्रेस। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। भारत में प्रथम विद्युत इंजन का निर्माण कब प्रारंभ हुआ? 1971 में। रेल टिकट पर आरक्षण और ट्रेन के आवागमन की सूचना देने वाला हेल्पलाइन नंबर क्या है? 139, एक सौ उनतालीस। इंटीग्रल कोच फैक्ट्री कहाँ पर है? चेन्नई के अंदर है, पेरम्बूर के अंदर। रेलवे कोच फैक्ट्री कहाँ पर है? हुसैनपुर कपूरथला में। भारत की पहली semi high speed train Gatimaan express का सफल परीक्षण 3 जुलाई 2014 को किया गया। यह ट्रेन कितने किलोमीटर प्रति घंटा की गति से नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से आगरा कैंट के मध्य चलाई गई? तो 160 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से ये चलती है। रेलवे कोच फैक्ट्री की स्थापना कब हुई? 1988 ईस्वी में रेलवे कोच फैक्ट्री की स्थापना की गई। भारत और पाकिस्तान के बीच चलने वाली रेलगाड़ी कौन सी है? तो समझौता या थार एक्सप्रेस, ओ सॉरी समझौता एक्सप्रेस या थार एक्सप्रेस। भारत में सबसे तेज गति से चलने वाली रेलगाड़ी कौन सी है? आप सब जानते हैं शताब्दी एक्सप्रेस भारत में सबसे तेज चलने वाली एक्सप्रेस ट्रेन है। देश में पहली बुलेट ट्रेन किसके माध्यम से चलाई जाएगी? किसके मध्य चलाई जाएगी? मुंबई से अहमदाबाद के मध्य ये ट्रेन चलाई जाएगी। भारत का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म कौन सा है? हमने अभी पढ़ा था, खड़गपुर पश्चिम बंगाल के अंदर सबसे लंबा। भारत के किस राज्य में रेल लाइन सबसे अधिक है? तो उत्तर प्रदेश राज्य के अंदर रेल लाइन सबसे अधिक है। पूर्वी उत्तर प्रदेश के राज्य में रेल मार्ग नहीं है, कहाँ पर नहीं है? मेघालय के अंदर। इस वीडियो में इतना ही। ये सीरीज़ अभी जारी रहेगी, आप सभी सीरीज़ देखें। Thanks for watching. Video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।